नमस्कार, मैं असितनाथ। किसी भी शहर, किसी भी गांव में घूमते फिरते आपको कुछ ऐसी जानकारियां मिल जाएंगी कि आपकी दिलचस्पी उसमें होगी और आप जानना चाहेंगे कि भाई ये क्या है, इसे मैं क्यों नहीं जान रहा था अब तक। पटना में ऐसे ही शख्स के बारे में मुझे पता चला, अशफाक रहमान जी हैं। इन्होंने अपना एक राजनीतिक दल बनाया। मंशा थी बिहार की राजनीति को या कहें मुल्क की राजनीति को एक अलग तरीके से लोगों के सामने रखें। राजनीति की छवि बहुत अच्छी बची नहीं है इस देश में, हम सब जानते हैं। तो जब एक पढ़ा लिखा युवा आ, कुछ अच्छे सपने लेकर अपनी मिट्टी पर लौटता है तो वो चाहता है कि हम कुछ बदलें, लेकिन उसमें जो ब्रेकर हैं, उसमें जो अवरोध हैं, वो किस तरह से उन आ, सपनों के सामने सीना तान कर खड़े हो जाते हैं। ये कहानी जब मैंने सुनी तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे अशफाक जी से बात करनी चाहिए। एक सामान्य बातचीत अशफाक जी से आ, ये मेरी होगी और आप इसे देखिए, सुनिए और समझिए कि हमने कैसा समाज गढ़ रखा है कि समाज में जब कोई अपने अच्छे सपने को जमीन पर उतारने की कोशिश करता है तो उसे किस तरह की मुश्किलों से जूझना पड़ता है। अशफाक जी, बड़ा अच्छा लगा जब अकरम जी ने बताया कि भाई आपने एक राजनीतिक दल का गठन किया। अभी थोड़ी देर पहले जो ऑफ कैमरा हमारी आपकी बातें हो रही थी, जो आपने बातें बताई, जातिवाद, संप्रदायवाद, न जाने हमारे आपके जैसे कितने लोगों के सपने इन कुरीतियों ने कुचल डाले। किस तरह से आपका साबका हुआ, आपने सामना किया इन सब चीजों का?
जहाँ तक मेरा अपना तजुर्बा है, तजुर्बा कुछ ये आप समझिए कि ग्राउंड रियलिटी जो है हमारे यहाँ की, वो जातिवाद पे बटी हुई है और ये सैकड़ों साल से चला आ रहा है। आज़ादी के बाद जिन लोगों ने भी सपने देखे होंगे अच्छे भारत की, डेमोक्रेसी तो यहाँ पे आ गई, लेकिन जब जातिवाद बढ़ने लगा, बढ़ते बढ़ते आज फासिस्ट ताकतें सामने आ गई। जिसकी लाठी उसकी भैंस। हम जागृति तो ला सकें, लेकिन सब जगह पे लोगों को वो सुविधाएँ नहीं दे सकें जो आज़ादी के बाद मिलनी चाहिए। ये दुनिया का अलबेला देश है जहाँ भिखारी भी टैक्स देते हैं, लेकिन वो सरकार से सवाल नहीं कर सकते हैं। आज की तारीख में तो यही है, यही सबसे बड़ी दुविधा है। दुनिया में और जगह तो टैक्स रिटर्न होता है, यहाँ तो आज एक भिखारी भी साबुन अगर दस रुपये का लेता है तो उसमें बारह अठारह रुपये का उसको टैक्स देता ही देता है। तो ये मत सोचिए कि भिखारी कहाँ टैक्स देता है, देश का हर नागरिक टैक्स देता है और इस पैसे पे जो सही माने में नौकर हैं वो मालिक बने हुए हैं और जो मालिक हैं वो नौकर बने हुए हैं। ये
नहीं, आपने जो एक पार्टी बनाई, देखिए ये बड़ा दिलचस्प मुद्दा मुझे लगा। मैं दर्शकों से फिर कहूँगा, देखिए बड़ी अच्छी बात इन्होंने कही है और इस पर हम सबको चिंतन करना चाहिए कि जैसे आपने एक बात कही कि भाई एक राजनीतिक दल का गठन कोई कर ले और उस दल का मुखिया अगर कोई मुसलमान हो तो हम ये मान लेते हैं कि ये तो सिर्फ मुसलमानों की पार्टी है। उस दल का मुखिया अगर कोई यादव हो तो हम ऐसे ही मान लेते हैं तो यादवों की पार्टी हो गई। उसका मुखिया अगर कोई माझी हो तो हम मान लेते हैं कि तो दलितों की पार्टी हो गई। हम उस नेता का नजरिया समझने की कोशिश क्यों नहीं करते? हम सिर्फ उसके नाम के आगे जो एक पुछल्ला जुड़ा होता है उसी से अपनी अवधारणा क्यों विकसित कर लेते हैं?
इसके लिए आपको देश में एक ये है आरएसएस, ये बहुत ज़माने से काम कर रहा है। पहले इतनी ज़्यादा दुविधा नहीं होती थी, लेकिन आज के दिन में ये दुविधा है। आरएसएस ने इस पर बहुत ज़्यादा ज़मीनी स्तर पे काम किया। तो आज की तारीख में होता ही है कि अगर जादव ने आप पार्टी का नेतृत्व है, पार्टी का गठन किया तो उसको आप जादव, लालू यादव की पार्टी, भाई जनता दल राष्ट्र आरजेडी है तो वो है। अब जनता दल राष्ट्रवादी है, अशफाक रहमान ने इसका गठन किया। हालांकि संगठन में सभी है। 2015 के विधानसभा चुनाव में भी हम लोगों ने लगभग बासठ लोगों को खड़ा किया था, बासठ विधानसभा में। बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं रही कहा जाएगा, लेकिन उसमें बयालीस हिंदू थे, सभी जातियों के लोग थे, बीस बाईस मुसलमान में भी सभी जातियों के लोग थे, उससे नीचे मतलब जो ग्राउंड रियलिटी है सब थे। लेकिन एक आम धारणा बन गई भाई ये मुसलमान की पार्टी है, तो इसको तोड़ने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। समय लगेगा, टूटेगा, लेकिन अभी की स्थिति यही है। और करते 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 अभी जो केंद्र में सरकार आ गई है, उसने तो पिछले छः साल से जो कोहराम मचा रखा है देश में, वो लगता है कि साहब देश पे शासन नहीं कर रही है, वो सिर्फ मुसलमानों को विरोध कर रही, मुसलमानों का विरोध कर रही है और जो भी कानून बना रही है वो मुसलमानों को लेकर बना रही है। हालांकि उसकी जो चीज़ें हैं उसका नुकसान आम जनता को हो रहा है। मुसलमान के नाम पे वो सभी लोगों को करीब करीब तबाह कर रही है। नोटबंदी से किसी मुसलमान को क्या गया होगा, बेचारे के पास पैसा ही कितना है, लेकिन सब उनके ही लोग गए। लेकिन उस, वो भी बहुत बड़ा घोटाला है, वो समझ में आएगा।
और ये आज की स्थिति ये हो गई कि साहब देश सांप्रदायिक बनाते जा रहे हैं। हालांकि आम जनता बहुत अच्छी है और समझ से और संयम से काम ले रही है, लेकिन इन्होंने तो सिर्फ देश को तोड़ने का काम किया। यही सब वजह है कि सही लोग कामयाब नहीं हो पाते।
देखिए अशफाक जी, आपने एक बात कही कि भाई सांप्रदायिक, इस देश की अर्थव्यवस्था लगभग डूब चुकी है, सारे इकोनॉमिस्ट ये बात मान रहे हैं और जो दुनिया की बड़ी एजेंसीज हैं जो इस पर काम करती हैं वो भी मान रही हैं कि भारत की अर्थव्यवस्था डूब गई। रोजगार का संकट 50 साल में इतना ज्यादा नहीं था जितना अभी हुआ है। 50 साल के सबसे ज्यादा बड़े रोजगार संकट से इस देश के युवा गुजर रहे हैं। 80% आबादी हिंदुओं की है। तो जिस सरकार में अर्थव्यवस्था डूब गई देश की, हिंदुओं की भी तो अर्थव्यवस्था डूब गई, हिंदुओं का रोजगार भी तो छिन गया। आपके स्कूल कॉलेज बर्बाद हुए तो 80% उसमें तो हिंदुओं के ही बच्चे पढ़ते हैं। सरकार भले ही मुस्लिम विरोध का ढोंग करती है साहब, लेकिन नुकसान तो पूरे देश का हो गया ना इससे। तो हिंदू किस बात पे खुश हुए जा रहे हैं?
नहीं, ये हिंदू खुश हो नहीं रहे, वो एक भ्रम पाले बैठे हैं। ये एक भ्रम है। जैसे आप बहुत से, हाँ भाई, आप जैसे जादू देखते हैं ना, तो जादू में सचमुच में जादू नहीं होता है, वो आपको भ्रमित कर देते हैं।
बर्बाद तो वो भी हुए। हाँ, हाँ, काला जादू।
वही आज की सरकार कर रही है। अगर जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, मोदी जी का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, स्वयं कहते हैं कि सत्रह साल में घर छोड़ दिया, फिर इंटरव्यू में ही कहते हैं कि भाई मेरे पास कोई शिक्षा दीक्षा नहीं है। लेकिन आज के जो गृह मंत्री हैं आ, वो उनका एमए की डिग्री दिखाते हैं, सर्टिफिकेट लेके बैठ जाते हैं कैमरे के सामने, और देश की जनता जो है मान लेती है।
सर्टिफिकेट लेके बैठ जाते हैं। हाँ,
पहले उस बात को मानती, फिर ये। तो चूंकि आरएसएस ने एक मानसिकता दे दी है कि यह जो करेगा ये हिंदू सम्राट है, ये आपको बचा लेगा। अगर सही मायने में हमारे हिंदू भाई इस बात को सोच लें कि वो पूरे देश को नुकसान उन्हीं का हुआ है, उनका हुआ नहीं कहिए आप, नुकसान हिंदुओं का ही हुआ है।
नुकसान तो उनका भी हुआ है ज्यादा। हम्म हम्म हम्म
मुसलमान के पास क्या था? पहले भी साइकिल का पंचर बना रहा था और आज भी बना रहा है, और आज भी इस बात को आप मान के चलिए, ये नहीं देख रहे हैं। आपने अर्थव्यवस्था की बात की, हम तो कॉमर्स के ही विद्यार्थी रहे हैं, इस हिसाब से आपको बता दें देश की अर्थव्यवस्था चरमरा रही नहीं, समाप्ति पे है। वो दिन दूर नहीं है जब भारत सरकार के पास वेतन देने के लिए पैसे नहीं होंगे, समझ गए। और जो ये एन
नहीं, वो तो अभी नहीं, अभी ये सब प्राइवेटाइजेशन क्यों हो रहा?
बात को समझ लीजिए ना, ये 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 अभी नहीं, आने वाले कल को और ज़्यादा ये बढ़ेगा। हम आपको इसको एक उदाहरण देते हैं। भारत में मुसलमानों को ये नौकरी देना कांग्रेस के ही टाइम से शुरू हो गया था कि नौकरियों से कटनी छटनी कर दी। आज़ादी के बाद भी ये लोग लगभग चालीस परसेंट थे, बंटवारे के बाद, बंटवारे के बाद कहिए, आज वो पौने तीन परसेंट के आसपास है। ये सरकारी आंकड़ा है, कोई मेरा निजी आंकड़ा नहीं है।
नौकरियों में।
नौकरियों में, ठीक है, सरकारी नौकरियों में।
तो बाकी अब कहाँ गए ये मुसलमान? तीस पैंतीस करोड़ मुसलमान हैं, कहाँ कहाँ से अपना जीविका हुआ? तो आपको मानना पड़ेगा कि मुसलमान विदेशों में जाके नौकरी करने लगा और विदेशों से धन अर्जित करके अपने परिवार को चला रहा है वो। आपको समझना ही है कि साहब ये इसका परिवार चल कैसे रहा है, इसकी दाल रोटी चल कैसे रही है, कल साइकिल पे था आज स्कूटर पे कैसे चल रहा है। तो विदेशों से अभी जो इन्होंने एनआरसी लाई है ना, ये और उस पर हथौड़े का काम करेगा। सारे मुसलमान दुनिया में जिस हिस्से में भी वो भी चले आएंगे। जो बची खुची अर्थव्यवस्था है ना, तो वो और ज़्यादा ये बढ़ेगा जब वो आएंगे अपनी नागरिकता बचाने के लिए। आसाम में एक अफवाह उड़ा दिया, दूसरे इन्होंने सीए ला करके ये बता दिया कि साहब हिंदुओं को तो हम नागरिकता दे देंगे, मुसलमानों को नहीं देंगे। हिंदुओं के साथ छः अन्य जातियों को दे देंगे, मगर उनको साबित करना हो कि वो पाकिस्तान से आए। ये तो इतना झूठ बोलना सिखा रहे हैं जो भारत के नागरिक हैं। कागज़ पत्तर तो होगा नहीं भाई। एक बात समझिए, ढाई करोड़ लोग तो यहाँ से विदेश में नौकरी करते हैं, अब वो बेचारे इस समय नागरिकता बचाने के लिए वापस आएंगे।
मैं एक बात नहीं समझ पा रहा हूं, उस आदमी के पास जो अभी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, कुछ साल पहले मिले बीए के कागजात नहीं है, एमए के कागजात नहीं है या प्लस टू के कागजात नहीं है, वो आदमी ये मान के क्यों चलता है कि हम आज से चालीस साल पहले के कागजात अपने घर में लेके बैठे होंगे?
नहीं बेचारा, अभी आप मोदी को थोड़ा समझिए। संभवतः मोदी जी तो कुछ हद तक रामलीला मैदान से जो बोल गए वो तो मन ही की बात करते हैं, उन्हीं को मानिए, वो बहुत दिन सबको झूठ बोल के चलाए हैं। अभी उनको जिन लोगों ने बिठाया है वो झूठ बोल रहे हैं इनसे। भारत में सीडीएस सिस्टम लागू कर दिया है, तीनों सेनाओं का एक अध्यक्ष बना दिया, अब वो गृह मंत्रालय को दे दिया है। पहले ये नहीं था, ये सिर्फ पाकिस्तान में है, समझ गए। तो कहने का मतलब ये है कि साहब लोग उनके ऊपर मुकदमा कर दें तो मुकदमा हो जाएगा। क्यों? नोटबंदी में जो हुआ था आप क्या समझते हैं, डेढ़ सौ से ज़्यादा लोग मरे थे। सरकार पे मुकदमा होना चाहिए था, गैर इरादतन हत्या का मुकदमा बनता है। ये बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ, लॉ को आप चेक कर लिए भारत के कानून को, गैर इरादतन हत्या इसी को कहते हैं। आपके एक इस कानून से डेढ़ सौ से ज़्यादा लोग मर गए थे लाइनों में खड़े होके, लड़कियों ने सुसाइड कर लिया था, बारात लौटने की स्थिति आ गई थी, भयावह स्थिति, और इनके पास कोई प्लानिंग नहीं थी। प्रधानमंत्री जैसे व्यक्ति जो है कि नहीं पचास दिन का वादा कर रहे हैं और पचास दिन में इन्होंने पचास बार कानून बदला, हर रोज नया कानून बना के।
अच्छा, हमें पूरे मुल्क को क्या इस बात पर विचार नहीं करना चाहिए? अभी एक घटना आपकी निगाह में होगी, जेके पुलिस का एक डीएसपी पकड़ा गया, उस डीएसपी की गाड़ी से दो आतंकवादी पकड़े गए। पूछताछ में पता चला कि लंबे अरसे से वो आतंकियों की मदद कर रहा था। वो डीएसपी सिख है। अब पाकिस्तान, जो डीएसपी भारत में ही पला बढ़ा, पैदा हुआ, उसके सारे पुरखे यहीं पैदा हुए, पले बढ़े, जब वो वतन परस्त नहीं निकला तो जो पाकिस्तान से हमारे यहाँ आएँगे, वो सिख हों या हिंदू हो या क्रिश्चियन हो, भाई वो तो वतन परस्त हैं पाकिस्तान के। इस बात की क्या गारंटी है कि भारत में आके भारत भक्त हो जाएँगे, वो पाकिस्तान के लिए जासूसी नहीं करेंगे, पाकिस्तानी सेना के लिए काम नहीं करेंगे या पाकिस्तानी टेररिस्ट के लिए वो काम नहीं करेंगे? कौन इस बात की गारंटी लेगा?
ये तो आप मेरे ख्याल से अमित शाह जी से पूछिए कि ये भाई नहीं देते तो जनता की आंख खुली होनी चाहिए।
नहीं, वो सवालों के जवाब नहीं देते।
एक बात और समझ लीजिएगा, हिंदुस्तान पाकिस्तान का जो बंटवारा हुआ था ना, तो भारत से लोग मुसलमान पाकिस्तान गए थे, पाकिस्तान से यहाँ नहीं आए थे, नहीं आए थे।
नहीं आते।
ये बड़ी साफ बात है, बड़ा अंधेरे में रखते हैं।
हम्म सब बता।
ये पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान के हिसाब से जो बंटवारा हुआ था, ये जो आंकड़ा पार्लियामेंट में देते हैं ना, ये झूठ बोलते हैं। पश्चिमी पाकिस्तान में 2.2 परसेंट आबादी थी अदर देन मुस्लिम, इसी पे बंटवारा हुआ था।
हम्म हम्म हम्म।
और पूर्वी पाकिस्तान में 22 प्रतिशत हिंदू थे, 22 प्रतिशत हिंदू थे, जो आज का बांग्लादेश है, है ना।
वहाँ ज़्यादा थी हाँ। आज भी वही लगभग वही है हाँ जी।
अब ये देते हैं कि नहीं पंद्रह परसेंट था, तो भैया वहाँ दो परसेंट, हाँ इधर का, तो वो एवरेज को जोड़ करके बता देते हैं।
अब ये इधर का आंकड़ा जोड़ के बता देते हैं। बता देते हैं।
ये आंकड़े का खेल है, ये झूठ बोलने वाली सरकार है। ये अपने आप को हिंदू सम्राट बनने के लिए कि वहाँ वहाँ कि हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा। भारत में जिन हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा, कभी रोका आपने उसको? नहीं रोका। आप अपने लोगों पे ही गोली चला रहे हैं इनको, और ये शायद गलतफहमी के शिकार होकर बैठे हैं, इनको सरकार चलाने को दिया गया है, ये भारत के मालिक नहीं है। कोई भी सरकार जो है वो देश की मालिक नहीं बनती है। एक सर्टेन पीरियड के लिए आप सरकार चला रहे हैं। आप बत्तीस, तैंतीस, पैंतीस परसेंट वोट ला करके आप बाकी पैंसठ परसेंट के भाग्य विधाता नहीं हो सकते। अच्छे से चलाइएगा तो टिकिएगा, नहीं चलाइएगा हट जाइएगा। लेकिन ये तो भाग्य विधाता नहीं, ये तो मालिक की तरह बिहेव कर रहे हैं। ये फासिस्ट, फासिज्म की तरफ बढ़ गए हैं, ये हिटलर शाही को जन्म दे रहे हैं, ये बहुत ही गंदी नीति ला रहे हैं देश में। फूट डालो और राज करो के बाद आज एक काम अगर इनको करना होता है तो दूसरे तरफ लोगों को काम पे लगा देते हैं। ये अर्थव्यवस्था को चौपट करने पे लगे हुए हैं और दो चार बड़े लोगों को ये सारा बिजनेस सौंप दे रहे हैं, रेलवे, एयरपोर्ट, बीएसएनएल को ख़त्म करके जियो को चला रहे हैं। प्रधानमंत्री का यही काम था, देश की, देश को ये बेच रहे हैं। ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी जैसे कर रही थी, सबको खरीद रही थी, वही कर रही है। तो लोगों की आंखें खुलनी चाहिए, ऐसी अंधभक्ति नहीं करना चाहिए। कोई हिंदू कोई मुसलमान इस देश को बर्बाद नहीं करता, याद रखिएगा। रही बात ये जिस तरह मुसलमानों के बारे में फैला रहे हैं, तो ये हिंदू जाति को नपुंसक बना देंगे। क्यों? क्योंकि कहते हैं कि भाई ये 20 परसेंट मुसलमान जो है ना, ये तुम पे राज करेगा, तुमको भगा देगा। तो 80 प्रतिशत लोग कभी कमज़ोर नहीं होते हैं। ये 80 प्रतिशत के मन में भ्रम डाल करके ये अपनी सत्ता के लिए ला रहा है। आप देखिए ना, ये जो इनके ट्रैक रिकॉर्ड को, जिस आडवाणी जी ने मोदी जी को लाया, उस बेचारे आडवाणी जी का तो ऐसा कर दिया कि आज कविता पढ़ने वाले लोग उनका मजाक उड़ाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो कुछ समझने की चीज़ है, इनका ट्रैक रिकॉर्ड यही रहा है। तो जनता से वोट लेके ये जनता को बेवकूफ़ बना रहे हैं। दो चार घरानों को छोड़ के बाकी सब कंगाल हो जाएंगे और लोग माथा पीटते रहे। इन्होंने तो कही दिया हम झोला लेके चले जाएंगे।
नहीं, वो चले जाएं, देश को झोला ना थमाए। अशफाक जी, एक हेल्दी जमहूरियत में, सेहतमंद जमहूरियत में आवाम की भी तो जिम्मेदारी है। आवाम की अगर जिम्मेदारी पर हम चर्चा करें कि भाई जब सरकार हम चुनते हैं और हमारी ही चुनी हुई सरकार हमारी आकांक्षाओं पर खरा नहीं उतरती है, उस वक़्त हमें क्या करना चाहिए, आम आदमी को क्या करना चाहिए अपनी जमहूरियत के लिए, अपने मुल्क के लिए?
देखिए, इसके लिए तो हमारे पास इंकलाब का ही रास्ता है, विद्रोह का ही है, सत्याग्रह का ही है। आज निकल गए हैं लोग, आज निकल गए हैं, रोड पे निकल गए हैं। ये इनको आसान नहीं पड़ेगा। ये सही है कि सबसे ज़्यादा तादाद में मुसलमान निकल गए, चूँकि उन्होंने सीए में मुसलमान का नाम नहीं, याद रखिएगा, मुसलमान जिस दिन गोली खाने को तैयार हो गया वो दिन इनके लिए भारी पड़ेगा। हिंद और ये वो मुसलमान है, या ये बहुत पते की बात बता रहा हूँ, जिस समय इन्होंने बंटवारा किया था उस समय इनके घरों को लूटा जा रहा था, जलाया जा रहा था, इनके यहाँ बलात्कार हो रहा था, ये तब भी देश छोड़ के नहीं गए कि हम इस बंटवारे को नहीं मानते हैं, टू नेशन थ्योरी को नहीं मानते हैं। ये यहीं के थे, यही हैं और यहीं मरेंगे।
वतन परस्ती की असली मिसाल क्या क्या चाहिए?
ये ये लिमिट है, आप उस बात को समझ लीजिए। और मुसलमानों का देश के प्रति जज्बे के हम आपको बता, एक ज़माने एक फिल्म आई थी शोले, उसमें बड़ा अच्छा दिखाया था कि साहब ए के हंगल का बेटा मर जाता है डाकुओं के साथ, तो उन्होंने उस पर नहीं कहा, उन्होंने कहा कि मैं आज अल्लाह से शिकायत करूंगा इस बात की कि तूने मुझे इस मुल्क पे, इस गांव के लिए कुर्बान होने को एक ही बेटा क्यों दिया। आज वही दिन आ गया है। ये तीन बड़ी बड़ी गलतियां कर चुके हैं, अब ये चौथी गलती इनको नहीं करनी। लोग कानून मानने से इनकार कर देंगे, ये सबसे बुरी स्थिति होगी। और लाठी और गोली से सरकार नहीं चल सकती है। भारत में अंग्रेज़ों ने करके देखा था और उन्होंने बहुत कुछ कोशिश की थी, उस वक्त भी यही अंग्रेज़ों का साथ दे रहे थे, यही लोग दे रहे थे साथ जो आज सत्ता में है। इनके नस्ल में कोई देशभक्ति नहीं है, किसी तरह का नहीं। और जो देशभक्त है उसको ये देशद्रोह कर रहे हैं। यहाँ के आंदोलन के खिलाफ जिस तरह से ये जा रहे हैं, इसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ेगा। मैं देश के तमाम लोग से यही अपील करूंगा, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, योग्य व्यक्ति को चुने। जब आप किसी चाय वाले के नाम पर दया के दिखा करके प्रधानमंत्री बना देते हैं तो आपको चाय बेचना और चूल्हा फूकना ही सिखाएगा, वो आगे नहीं सिखाएगा।
चलिए, अब आपकी ज़रा राजनीतिक महत्वाकांक्षा पर चर्चा कर लें। ये इसलिए ज़रूरी है कि आप एक राजनीतिक दल भी चलाते हैं, जनता दल राष्ट्रवादी।
जी।
कब आपने इसका गठन किया और आज आप खुद को कहाँ पा रहे हैं बतौर पार्टी सुप्रीमो?
2011 में हम लोगों ने पार्टी बनाई थी। 2013 या 14 में आई थिंक इलेक्शन कमीशन ने इसको रजिस्ट्रेशन दिया। 14 में हम लोगों ने साठ बासठ सीटों पर लड़े थे। पंद्रह में भी, चौदह में तो कुछ कम, बारह सीटों पर पार्लियामेंट के लड़े थे। वो शक्ति नहीं बना पा रहे हैं चूँकि हम लोगों के पास कलम की ताकत है, उतना धन बल नहीं है। और शायद बिहार में जो बनी हुई स्थिति है इसकी आप जो कह लें कि जातिवाद की, उसको तोड़ने में पूरी तरह कामयाब नहीं, लेकिन उम्मीद रखते हैं कि हम इसको तोड़ने में हम लोग कामयाब होंगे और एक वैकल्पिक व्यवस्था यहाँ कायम होगी।
लोकतंत्र अगर धन बल से चलेगा तो जन बल शून्य होगा। मतलब साफ समझ लीजिए कि जिस लोकतंत्र की ताकत आप खुद को मानते हैं बतौर जनता की हैसियत, वो ताकत नहीं बचेगी। मतलब इस लोकतंत्र में आप मूल्यहीन हो जाएंगे, क्योंकि इस लोकतंत्र में धन का प्रभुत्व होगा। अपना महत्व बनाए रखने के लिए जरूरी है कि आप लोकतंत्र की आत्मा को समझें। लोकतंत्र आपसे चलना चाहिए, धन से नहीं चलना चाहिए। इसलिए यह भी जरूरी है कि सपोर्टर मत बनिए, वोटर बनिए। एक जिम्मेदार वोटर ही एक जिम्मेदार सरकार को चुन सकता है। कैमरामैन अकरम अली के साथ असित नाथ।